So welcome back guys, आपका स्वागा थे मेरे एक ओरने वीडियो में और मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ 2BH के अपार्टमेंट जो सेल पे है और यह इसका सेंपल हाउस टूर होने वाला है तो बने रही है आपको सारी डिटेल्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन मेरे वीडियो में मिल जाएगी जैसा कि आप देख पा रहे हैं आपको बहुत ही बड़ा और स्पेशियस लिविंग एरिया मिल रहा है आप देख सकते हैं काफी ब्यूटिफुल लग रहा है यह लिविंग एरिया यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सोफा टेबल सारी चीज़े वैल और्गना गया है और उसके आजूबा जो आप डेकोरेशन के लिए भी आपको स्पेस दी गई है आप इसकी फॉल सिलिंग इंटिर देख सकते हैं एलेडी लाइट्स लगाईगी है जो बहुत ही ब्यूटिफुल लग रही है एँद लिविंग इरेया के साथ कनेक्टेड ही आपको एक बहुत बड़ी बालकनी मिल रही है आप देख सकते हैं इस बालकनी सा आप व्यू देख सकते हैं बहुत ही ब्यूटिफुल व्यू आ रहा है और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे आपको चिल्टरन पार्क दिख रहा है जो इस सोसाइटी के अमेनिटीज है और आपको भी आपकी प्रोपर्टी इंस्टन्ट सेल और पर्चेस करनी है तो डिस्किप्शन में दिये गए एक कॉंटेक नमबर पर से हमको कॉंटेक करिए और किचन एरिया से पहले ही आपको जो डाइनिंग स्पेस मिलती है उसके उपर आप देख पा रहे होंगे LED लाइट के साथ फॉल सिलिंग मिल रही है आपको जो बहुत ही ब्यूटिफुल लग रही है और यहां पर ओवन रखने के लिए सेपरेट स्पेस दिया गया और उसके नीचे आप वह ड्रप देख सकते हैं गाईज यह आपका modern modular kitchen है देख सकते हैं बहुत सारे cupboard प्रोवाइड किये गए हैं आपको जिसमें आपका kitchen का सारा समान फिट हो जाए आई शेफ platform वाला kitchen मिलता है लुसी के बाजू में आपको मिलता है store room जिसमें आपका kitchen की सारी groceries और बाकी का सारा समान आराम से फिट हो जाएगा इसके लेफ साड में आपको मिलता है wash area जिसमें आपका washing machine और बाकी का washing का सामान से फिट हो जाएगा and guys ये इसका first bedroom है पार ये bedroom भी काफी बड़ा and spacious है और इसका interior जो बहुत भी beautiful तरीके से design किया गया है इसकी ceiling light देख पा रहे हैं square shape में आपको LED light वाली false ceiling मिल रही है जो इस room को और भी attractive बना रही है and सामने के साड़ आप wardrobe भी देख पा रहे हैं जिसमें इस room का सारा समान आराम से फिट हो जाएगा room में आपको एक study table भी देख पा रहे होंगे जो available किया गया है इसको आप as a children room भी यूज़ कर सकते हैं and इस room के साथ आपको मिलती है एक window जो काफी बड़ी है and यहां से आप view भी देख पा रहे है and इस window के नीचे की सेड़ आप plants भी रख सकते हैं decoration के लिए and यह इसका common bathroom है जिसमें आपको एक western style toilet प्रोवाइड किया गया है and उसी के बाजू में आप देख पा रहे हैं आपको एक wash basin भी प्रोवाइड किया गया है guys यह इसका second and master bedroom है आप देख पा रहे होंगे काफी लंबा bedroom है यह इसकी height and length काफी perfect है and इस room का interior भी आप देख पा रहे होंगे बहुत ही खुबसूरा तरीके से design किया गया है rectangle shape में fall ceiling में LED lights मिल रही है देख पा रहे होंगे windows भी बहुत सारी provide की किये जिससे proper ventilation और sunlight बनी रहे है देख पा रहे होंगे यह window पूरी ground से touch हो जा रही है इतनी लंबी दी गई है इस side भी आपको एक wooden shelf मिल रहा है आप देख सकते हैं या पर decoration के लिए आप statues और बाकी की चीज़े रखके इसको attractive बना सकते हैं देख पा रहे होंगे यहाँ पर भी आपको एक window प्रोवाइड की गई है इस room के साथ मिलता है आपको एक attached bathroom जिसमें आपको western style toilet और wash machine available है यह apartment जुंडाल एरिया का है यहाँ से airport का distance almost 8.5 km है यहाँ से केड़ी hospital almost 4.5 km है और यहाँ से निर्मा इनर्सिटी भी almost 5 km है So guys thanks for watching मैं आपको मिलूँगा एक और नहीं interesting वीडियो के साथ तब तक इस वीडियो को like, share और channel को subscribe करें